ससुराल में कदम रखने से पहले हुई दुल्हन की मौत मामले में अब घटना का लाइव वीडियो सामने आया है। हिसार से विदा होकर जा रहे नरेंद्र सिंह के घर में नई बहू के स्वागत के लिए तैयारियां चल रही थीं। बहू का पहला पैर घर में कैसे पड़ेगा, स्वागत कैसे होगा, नाते रिश्तेदारों के बीच यही चर्चा चल रही थी। अचानक खबर आई कि घर से छह किलोमीटर पहले उस कार का एक्सीडेंट हो गया है, जिसमें दूल्हा नरेंद्र सिंह और दुल्हन खुशबू बैठे थे। घर के लोगों को इससे भी बड़ा झटका लगना बाकी था। थोड़ी देर बाद पता चला कि नई नवेली बहू की हादसे में मौत हो गई है। पूरे घर में कोहराम मच गया। दुल्हन के पहली बार घर आने से पहले उसके जीवन की अंतिम यात्रा की तैयारी शुरू करनी पड़ी। जब दुल्हन को घर लाया गया तो वह लाल जोड़े की बजाय सफेद कफन में लिपटी थी। रुंधे गले से उसका अंतिम संस्कार किया गया। सीकर जिले में बुधवार को हुए इस दर्दनाक हादसे का लाइव वीडियो सामने आया है। दोनों गाड़ियों की आमने सामने की टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि कार के परखच्चे उड़ गए। वहीं दुल्हन की मौके पर ही मौत हो गई। दूल्हा और उसके दो जीजा घायल हो गए। ये हादसा सीकर जिले के फतेहपुर सालासर हाईवे पर मरडातू गांव के पास बुधवार सुबह करीब सात बजे हुआ था। क्रेटा कार में पीछे की सीट पर दूल्हा नरेंद्र पुत्र रघुवीर सिंह, दुल्हन खुशबू और आगे की सीट पर दूल्हे के जीजा प्रभात और प्रभात के जीजा नितिन बैठे थे। नितिन ही गाड़ी चला रहे थे। नरेंद्र और खुशबू की शादी 6 फरवरी को हरियाणा के हिसार में हुई थी। विदाई के बाद कार में दूल्हा दुल्हन समेत दोनों जीजा हिसार से मंगलवार रात तीन बजे अपने गांव बाटला नाव लक्ष्मणगढ़ रवाना हुए थे। रास्ते में उन्होंने एक होटल पर रुककर नाश्ता भी किया था। वे घर से छह किलोमीटर दूर ही थे, उससे पहले ही हादसा हो गया। घटना स्थल के पास ऑटो पार्ट्स की दुकान है। दुकान में लगे सीसीटीवी कैमरे में हादसा रिकॉर्ड हो गया था। डंपर से टक्कर के बाद कार घूमकर सड़क की एक तरफ पलट गई। वीडियो में दूल्हे के जीजा नितिन बाहर निकलते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। नितिन ही गाड़ी चला रहे थे।